नमस्कार, मैं हूं विपुल सिंह और स्वागत है आपका Money9 के prime time show MoneyTime में। यहां हम आपको बताते हैं बिजनेस, कॉर्पोरेट, पॉलिसी और Personal Finance से जुड़ी खबरें और इनसे आपके ऊपर पड़ने वाले असर को भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सफर। आज के बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हम जीएसटी के साथ। जुलाई महीने में जीएसटी संग्रह ग्यारह फीसद बढ़कर एक लाख पैंसठ हजार करोड़ रुपए से अधिक रहा। देश में जीएसटी व्यवस्था लागू होने के बाद से पांचवीं बार जीएसटी संग्रह एक लाख साठ हजार करोड़ रुपए से अधिक रहा है। वर्ष दो हज़ार तेईस में जुलाई लगातार दूसरा महीना है जब मासिक आधार पर राजस्व में वृद्धि हुई है। जून महीने में एक दशमलव छः एक लाख करोड़ रुपए और मई में एक दशमलव पाँच सात लाख करोड़ रुपए का जीएसटी संग्रह हुआ था। अब खबर है नौकरी खोज रहे लोगों के लिए। ई कॉमर्स उद्योग में दूसरी छमाही में सात लाख अस्थायी नौकरियां पैदा होंगी। आगामी त्योहारी मौसम में ग्राहकों को बेहतर खरीदारी अनुभव देने के लिए ई कॉमर्स कंपनियां बड़े पैमाने पर अस्थायी भर्तियां करेंगी। टीम लीज सर्विसेज का कहना है कि इस साल त्योहारी सीजन में भर्तियों में पिछले साल की तुलना में पच्चीस फीसद वृद्धि होने की संभावना है। त्योहारी मौसम के लिए भर्तियों का सिलसिला जुलाई से शुरू हो चुका है। इस साल भारत में अप्रैल जून तिमाही के दौरान सोने की मांग सात फीसद घटी है। तीन महीनों में सोने की मांग एक सौ अट्ठावन दशमलव एक टन रही। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के मुताबिक सोने की मौजूदा रिकॉर्ड ऊंची कीमतों के कारण सोने की मांग में गिरावट आई है। ऊंची कीमत की वजह से उपभोक्ताओं को भरोसा डगमगाया है। देश में ऊंची टैक्स दर के कारण भी सोने की मांग में कुछ कमी देखने को मिली है। अब बताते हैं आपको सोने चांदी की कीमतों का हाल। मंगलवार को दिल्ली सराफा बाजार में सोना अस्सी रुपए बढ़कर साठ हजार चार सौ तीस रुपए प्रति दस ग्राम हो गया। चांदी की कीमत भी चार सौ रुपए उछल करके सतहत्तर हजार एक सौ रुपए प्रति किलोग्राम हो गई। जानकारों का कहना है कि चीन ने अपनी आर्थिक वृद्धि को प्रोत्साहित करने के लिए और कदम उठाए हैं। इससे जोखिम उठाने की क्षमता में सुधार हुआ है और इसी वजह से मूल्यवान धातुओं के दामों में तेजी देखने को मिली है। चलिए अब रुख करते हैं शेयर बाजार की ओर। वैश्विक बाजार से मिले जुले संकेतों के बीच रिलायंस इंडस्ट्रीज, पावर ग्रिड और आईसीआईसीआई बैंक के शेयरों में बिकवाली से मंगलवार को सेंसेक्स और निफ्टी में हल्की गिरावट दर्ज की गई। कारोबारियों का कहना है कि विदेशी पूंजी की निकासी जारी रहने से कारोबारी धारणा पर असर पड़ा है। हालांकि आईटी शेयरों में लिवाली से गिरावट रोकने में मदद मिली। मंगलवार को सेंसेक्स अड़सठ पॉइंट गिर करके छियासठ हजार चार सौ उनसठ के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी भी 20 अंकों की गिरावट के साथ उन्नीस हज़ार सात सौ सैंतीस के स्तर पर बंद हुआ। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि क्या बाजार जो है निफ्टी खासतौर से बीस हज़ार के आंकड़े को पार कर पाएगा या नहीं, किस तरह की रणनीति होनी चाहिए। इन तमाम सवालों के जवाब के लिए आप दोपहर एक बजे हमारे साथ जुड़ जाइए और हमारे साथ बुधवार को होंगे अरुण मंत्री जी। अगर आपका भी शेयर बाजार से जुड़ा कोई सवाल है तो nine three triple one two one eight seven four पर व्हाट्सअप करके आप अपने सवाल पूछ सकते हैं और बुधवार दोपहर एक बजे आपके सभी प्रश्नों के उत्तर आपको दिए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। वोडाफोन आइडिया की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। मई में 28 लाख ग्राहकों ने वोडाफोन आइडिया का साथ छोड़ दिया है तो लगातार इसके ग्राहकों की संख्या कम होती जा रही है। वहीं दूसरी ओर रिलायंस जियो ने मई महीने में अपने नेटवर्क में 30 लाख नए सब्सक्राइबर जोड़े हैं। इधर एयरटेल ने भी 13 लाख ग्राहक हासिल किए हैं। जियो के कुल ग्राहकों की संख्या बढ़कर के तिरालीस करोड़ साठ लाख हो गई है, जबकि एयरटेल के कुल ग्राहकों की संख्या सैंतीस करोड़ बीस लाख है। वोडाफोन आइडिया के ग्राहकों की संख्या घटकर के तेईस करोड़ रह गई है। होम लोन ग्राहकों के लिए अब थोड़ी सी बुरी खबर है। ICICI bank, Punjab national bank और बैंक ऑफ इंडिया ने सभी अवधि के लिए अपने एमसीएलआर दर को बढ़ा दिया है। तीनों बैंकों की नई ब्याज दरें एक अगस्त से प्रभावी हो चुकी हैं। एमसीएलआर वो न्यूनतम उधार दर होती है जिससे कम बैंक दर पर बैंक ग्राहकों को ऋण नहीं दे सकते। एक साल वाली एमसीएलआर को आईसीआईसीआई बैंक ने बढ़ा करके आठ दशमलव नौ शून्य फीसद, पीएनबी ने आठ दशमलव छः शून्य फीसद और बैंक ऑफ इंडिया ने आठ दशमलव सात शून्य फीसद कर दिया है। देश में अब जल्द ही हवाई जहाज से यात्रा करना महंगा हो सकता है। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने लगातार दूसरे महीने विमान ईंधन की कीमत बढ़ाई है। एटीएफ के दाम साढ़े आठ फीसद बढ़े हैं। एटीएफ की कीमतें अलग-अलग राज्यों में वैट के आधार पर अलग-अलग होती हैं। वैश्विक स्तर पर कच्चे तेल के महंगा होने से विमान ईंधन महंगा हुआ है। एयरलाइन की ऑपरेटिंग कॉस्ट में एटीएफ की हिस्सेदारी करीब चालीस फीसद है। ईंधन महंगा होने से एयरलाइन अब टिकट भी महंगा करेंगी। अभी भी बयालीस हजार करोड़ रुपए के मूल्य के दो हजार रुपए के नोट चलन में हैं। जी हां, आरबीआई ने दो हजार रुपए के नोटों को चलन से वापस ले लिया है और ऐसे नोटों को बैंक में जमा करने या बदलने की अंतिम तारीख तीस सितंबर है। आरबीआई ने बताया कि इकतीस जुलाई तक दो हजार रुपए मूल्य के करीब अठासी फीसदी नोट बैंकों में वापस आ चुके हैं। आरबीआई ने उन्नीस मई को दो हजार रुपए मूल्य के नोट को चलन से बाहर करने की घोषणा की थी। लोगों को कोई असुविधा ना हो, इसके लिए केंद्रीय बैंक ने सितंबर तक दो हजार रुपए के नोट जमा या बदलने के लिए लोगों से अनुरोध किया है।
अब आपके लिए एक बहुत जरूरी खबर, फ्रॉड जीपीटी और वॉर्म जीपीटी से धोखाधड़ी का नया खेल शुरू हो चुका है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स के जरिए असली दिखने वाली ईमेल्स नोटिस भेजे जा रहे हैं जो बिल्कुल असली जैसे दिखाई पड़ते हैं। साइबर विशेषज्ञों ने इन चैट बॉट्स के प्रति आगाह किया है। लोकप्रिय चैट जीपीटी थ्री तकनीक पर बने ये चैटबॉट यूजर के संकेतों के आधार पर बिल्कुल असली दिखने वाला टेक्स्ट जनरेट कर सकते हैं। हैकर्स इस टूल का इस्तेमाल भ्रामक ईमेल बनाने में कर रहे हैं और इनके जरिए धोखाधड़ी को अंजाम दे रहे हैं। और अब आखिरी खबर जुड़ी हुई है नकली दवाओं से। देश में नकली दवाओं की पहचान करने और दवाओं की कालाबाजारी रोकने के लिए सरकार ने उठाया है बड़ा कदम। सरकार ने दवाओं की पैकिंग पर क्यूआर कोड लगाने का निर्देश दिया है। देश में बिकने वाले करीब 300 दवा ब्रांड्स की पैकिंग पर क्यूआर कोड लगाए जाएंगे। क्यूआर कोड के जरिए आसानी से दवा को ट्रेस किया जा सकेगा, साथ में नकली दवाओं का इस्तेमाल भी रोका जा सकेगा। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें। अब वक्त हो चुका है आपसे विदा लेने का। अब आपसे कल फिर होगी मुलाकात नई खबरों और उनसे पड़ने वाले असर के साथ। आज का हमारा MoneyTime आपको कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर के अपनी राय से हमें अवश्य अवगत कराएं। अब फिलहाल MoneyTime को यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन आप Money9 के साथ लगातार बने रहिए और Money9 के ऐप को अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो तुरंत डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे एक्सक्लूसिव शो आपको अब यूट्यूब पर नहीं सीधे Money9 ऐप पर मिलेंगे। तो Money9 का ऐप डाउनलोड कीजिए, Money9 के साथ बने रहिए। मुझे इजाज़त दीजिए, आप सभी को नमस्कार, शुभ रात्रि, शब्बा खैर।